सबसे पहले बात करते हैं तो इसके लिए कौन से एलिजिबल कस्टमर होते हैं। तो सबसे पहले होते हैं ओल्ड एज पीपल, या आपके सीनियर सिटीजन जो होते हैं वो आपके इसके लिए एलिजिबल होते हैं लेने के लिए। फिर दूसरी कंडीशन है कि उनके पास कोई रेगुलर इनकम का सोर्स नहीं है, या फिर वो पेंशनर हैं और उनकी पेंशन सफिशिएंट नहीं है जो भी उनके मंथली एक्सपेंसेस हैं उनके लिए। फिर तीसरी कंडीशन है एक घर के मालिक हों, यानी कि जो उनकी प्रॉपर्टी है वो रेजिडेंशियल हो और सेल्फ ऑक्यूपाइड हो। सेल्फ ऑक्यूपाइड होना बहुत ज़रूरी है। तो ये तीसरी कंडीशन है। तो जो भी आपकी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है उसका मार्केट वैल्यू निकलवाता है बैंक सबसे पहले। अगर मान लीजिए आपकी जो प्रॉपर्टी है उसकी मार्केट वैल्यू 20 लाख रुपए आती है, तो उस केस में जो बैंक है loan वो इसका 40 से 50% ही देते हैं, यानी कि जो loan अमाउंट है वो आपका हो जाएगा करीब 10 लाख। अब मान लीजिए इसमें कई ऑप्शन भी होते हैं। ये एक तरह की एन्युटी है कि आपको जो भी टेन्योर आप सेलेक्ट करते हैं उसमें एक आपको फिक्स पेमेंट हर महीने मिलता रहता है। आप मान लीजिए आप 10 ईयर का loan पीरियड सेलेक्ट करते हैं तो उस केस में क्या होगा, जो 10 लाख रुपए हैं उसको बैंक डिवाइड करेगा 120 मंथ से, यानी कि अगर आपको एन्युटी मंथली चाहिए तो उसको मंथ से डिवाइड करेगा। तो इसमें जो भी अमाउंट आएगा वो आपकी मंथली इनकम हो जाएगी एक तरह से, या एन्युटी हो जाएगी। और इसमें बैंक जो भी डिस्काउंट फैक्टर है वो अप्लाई कर देता है। अगर मान लीजिए डिवाइड होकर आ रही है मान लीजिए 5000 रुपीज़ पर मंथ, तो इसमें जब डिस्काउंट फैक्टर लगेगा तो ये करीब 4400 रुपये पर मंथ हो जाएगी। इस तरह से जो आपकी पेंशन है वो बनती है। जनरली जो loan है वो 61 ईयर से शुरू होकर, अगर आपकी एज 61 ईयर है तो ये 80 ईयर तक जाता है, या फिर जो भी लास्ट सर्वाइवर होगा, हस्बैंड एंड वाइफ में अगर ज्वाइंट लिया है तो जो भी लास्ट सर्वाइवर होगा उसके डेथ होने तक ये loan की जो टेन्योर है वो जाता है। जनरली ये 20 ईयर के लिए बैंक आपको देते हैं। तो इस तरह से जो loan का अमाउंट है वो फिक्स होता है, आपकी मंथली इनकम फिक्स होती है। जो मंथली इनकम है वो आप क्वार्टरली भी ले सकते हैं, यानी कि तिमाही पे, या फिर मंथली ले सकते हैं, या फिर आप हाफ ईयरली भी ले सकते हैं। तो इस तरह से आप इसकी फ्रीक्वेंसी भी डिसाइड कर सकते हैं। और कुछ बैंक इसको आपको लमसम भी देते हैं। मान लीजिए आपको कोई ट्रीटमेंट कराना है, मेडिकल ट्रीटमेंट, तो उस केस में वो लमसम भी अमाउंट आपको एक ही बार में दे सकते हैं। तो ये बैंक टू बैंक डिफ़र करता है, लेकिन ओवरऑल इस तरह से loan का जो अमाउंट है डिसाइड होता है, उसकी फ्रीक्वेंसी डिसाइड होती है। अब बात करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट की। अगर प्रेजेंट सिनेरियो की बात करें, जो इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट है बैंकों के, वो जनरली रहेंगे आपके 10.5% से 11.5% के बीच में। ये बैंक टू बैंक डिफ़र हो सकते हैं। ये तो हुआ आपका ROI rate of interest. Then आपके प्रोसेसिंग चार्जेस, जब loan आपका प्रोसेस होता है तो उसके प्रोसेसिंग चार्ज भी कुछ बैंक लेते हैं। ये आपके loan अमाउंट के 0.25% से 0.4% तक हो सकते हैं। ये भी आपके बैंक टू बैंक डिफ़र करते हैं। प्लस इसमें 18% GST भी साथ में लगता है। Then बात करें बाकी खर्चों की, तो बाकी खर्चों में आता है आपका जो भी आपकी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है उसका बैंक वैल्यूएशन कराता है, तो उसमें जनरली जो वैल्यूएशन का खर्च है वो 5 से 6 हज़ार के बीच में होता है या इससे ज़्यादा भी हो सकता है अगर आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा आती है। ये हो गया वैल्यूएशन का खर्च। Then जो लीगल सर्च कराता है बैंक, उसका भी खर्चा एडवोकेट को देना होता है, तो उसका जो खर्चा होता है जनरली वो 3 से 4 हज़ार रुपये होता है। तो ये दूसरा हो गया। फिर तीसरा इसमें आता है एनुअल फीस। एनुअल फीस में जो बैंक है वो सालाना तौर पे आपसे कुछ ना कुछ फीस लेता है, जो कि 0.2 से 0.3% ऑफ the loan हो सकती है। ये भी बैंक टू बैंक डिफ़र करती है। फिर इसमें रिवैल्यूएशन चार्जेस होते हैं। जो भी आपकी प्रॉपर्टी होती है उसको जनरली बैंक 3 से 5 साल के बीच में उसकी रिवैल्यूएशन कराते हैं, तो ये भी आपकी 2 से 3 हज़ार रुपये हो सकती है। तो ये मोटे तौर पर जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट या बाकी अदर चार्जेस हैं in case of reverse mortgage loan. अब बात करते हैं कि loan रिपेमेंट किस तरह से होता है। एक तो होता है कि जो loan का आपका टेन्योर है वो पूरा हो गया है, तो अगर जो भी loan लेने वाले हैं अगर वो चाहें तो इस loan को रीपे कर सकते हैं या फिर आप प्रीपे भी कर सकते हैं। इसकी जनरली कोई प्रीपेमेंट पेनल्टी नहीं होती है। दूसरी कंडीशन ये है कि जब जो loan लेने वाले हैं उनकी अगर डेथ हो जाती है दोनों की, तो उस केस में क्या करेगा जो बैंक है वो प्रॉपर्टी को आपकी सेल करता है। लेकिन जो प्रॉपर्टी जब सेल होती है तो सबसे पहला जो राइट है वो लीगल हेयर को मिलता है, जो भी उनके लीगल हेयर्स होते हैं, यानी कि उनके सगे संबंधी या परिवार के लोग होते हैं, तो उनको सबसे पहला राइट मिलता है इस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए। अगर लीगल हेयर चाहें तो इस loan को पे करके जो प्रॉपर्टी है वो उनको रिटर्न कर देते हैं बैंक।
तो दो तीन इसके सिनेरियो हैं कैसे कैसे आपका loan रिपेमेंट हो सकता है। अगर कोई भी इसमें से ऑप्शन नहीं होता है तो बैंक नॉर्मली तौर पर जो प्रॉपर्टी है उसको सेल कर देते हैं और उससे जो भी अमाउंट मिलता है उससे loan रिपे आपका हो जाता है। अगर उसके बाद भी कुछ पैसा बच जाता है तो वो पैसा उनके लीगल हेयर को लौटा दिया जाता है। तो इस तरह से जो इसका रिपेमेंट है loan का वो काम करता है। तो यहाँ पर ये जो यूनियन बैंक है उसका loan कैलकुलेटर है फॉर रिवर्स मॉर्टगेज लोन। तो हमने एग्जांपल के तौर पर कैलकुलेट किया है, loan अमाउंट हमने लिया है यहाँ पर 10 लाख, यानी कि प्रॉपर्टी की वैल्यू जो 50% है वो 10 लाख है, और इंटरेस्ट रेट हमने माना है 11%, और जो पीरियड है इन मंथ वो हमने माना है 10 साल के लिए, यानी कि 120 पीरियड। फिर कैलकुलेट करने के बाद इसमें आता है जो आपका मंथली इंटरेस्ट आपको मिलेगा वो मिलेगा 5,441 रुपये। तो ये आपकी मंथली एवरेज इनकम हो जाती है। और जो इसकी EMI आएगी loan की वो रहेगी 13,775 रुपये। इस तरह से जो आप अपनी रिवर्स मॉर्टगेज की कैलकुलेशन कर सकते हैं। इस वेबसाइट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ पर जाके आप फर्दर अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं आपके अमाउंट और टेन्योर के हिसाब से। Friends, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर उसको पोस्ट करें।